Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Admission Cancellation के बारे में। IGNOU के किसी भी प्रोग्राम में अगर आप Admission लेते हो और किसी भी कारणवश अगर आपका माइंड चेंज होता है, प्लान चेंज होता है और अगर आप Admission कैंसिल करवाना चाहते हो तो IGNOU में Admission कैंसिल करने का क्या प्रोसीजर होता है, कितना दिनों के अंदर में आप अपना Admission कैंसिल करवा सकते हो, कितना दिनों के अंदर Admission Cancellation अलाउ किया जाता है एंड जो फीस आपने पेमेंट कर दिया है उसमें से कितना फीस आपका रिफंड होता है, IGNOU का फी Refund Policy Cancellation के संदर्भ में क्या है, इन सब के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा। AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, IGNOU के स्टूडेंट हो तो हर एक एक ट्रस्टेड इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले। ओके नाउ सबसे पहले तो हम लोग ये बात कर लेते हैं कि Admission कैंसिल होता कैसे है, ठीक है, एंड उसके बाद से मैं आप लोग को बताऊंगा कि फीस रिफंड का क्या पॉलिसी है। सबसे पहले तो आप लोग ये जान लो कि जब भी IGNOU का Admission का लास्ट डेट होता है उसके 60 डेज के अंदर में ही आपको अपना Admission कैंसिल करना होता है। No refund fee will be admissible after 60 days of closing date of admission. मान लो Admission 31 अगस्त तक क्लोज हो गया तो 30 दिन यानी कि 30 सितंबर 30 अक्टूबर, ठीक है, उसके बाद से आप Admission कैंसिल नहीं करवा सकते। अगर करोगे तो फिर आपका कोई भी फीस नहीं मिलेगा, आपको Admission तब कैंसिल क्या करना, छोड़ दो उसी तरीके से, लेकिन आपको पैसे नहीं मिलेंगे। तो आपके पास मैक्सिमम 60 डेज है Admission कैंसिल कराने का, यानी कि 2 मंथ का टाइम रहता है आपके पास Admission कैंसिल कराने का, ठीक है। Admission कैंसिल करने के लिए बहुत से स्टूडेंट को एक डाउट रहता है, आई मीन उस वे में वो कैंसिल कर, अ, कराने के बारे में सोचते हैं, तो वो मैं आपको बता दे रहा हूँ कि ये आपको काम नहीं करना है। बहुत से स्टूडेंट करते क्या है कि, अ, जब आप लोग Admission लेते हो ना, तो यहाँ पे जब लॉगिन करते हो तो लॉगिन करने के टाइम पे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है कैंसिल Admission, ठीक है। एंड बहुत से स्टूडेंट यहीं से ही चाहते हैं कि कैंसिल कर दे और उनको लगता है कि यहाँ पे अगर क्लिक करके उसके बाद से कैंसिल करेंगे तो उनका Admission कैंसिल हो जाएगा। लेकिन याद रखिएगा कि यहाँ से आपका Admission कैंसिल नहीं होता है। Admission Cancellation अब IGNOU ने रूल चेंज कर दिया है, आपको मेल करके ही Admission कैंसिल करना होगा, ठीक है। इसको लेकर एक रीजनल सेंटर पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी रिलीज किया गया है एंड बोला गया है कि अगर आपको Admission कैंसिल करना है तो उसके लिए बस एक ईमेल आईडी बनाया गया है एंड इस पे सिर्फ Admission Cancellation के संदर्भ में ही जो भी रिक्वेस्ट भेजा जाएगा या मेल भेजा जाएगा, सिर्फ Admission Cancellation के संदर्भ में ही भेजा जाएगा एंड इसी ईमेल से ही आपका Admission कैंसिल होगा। जो ईमेल आईडी है वो है cancel C A N C E L A D M S, इसको आप लोग नोट डाउन कर लेना, cancel A D M S at the rate IGNOU dot A C dot in, ठीक है। यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर दिया गया है कि, अ, और कोई भी वे में कोई भी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी से, आई मीन और भी कोई अदर जगह पे ईमेल करोगे आप तो Admission कैंसिल नहीं होगा। आपको इसी ईमेल पे मेल करके Admission Cancel करना होगा। एंड जो मेल आपने Admission के टाइम पे रजिस्टर किया था IGNOU में, उसी मेल से करना होगा, ठीक है। Please send a mail from your registered mail ID to इतना, ठीक है। Mail receive from any non registered mail ID shall not be entertain. तो किसी और ईमेल आईडी से आपने मेल किया तो वो इंटरटेन नहीं किया जाएगा। तो जो ईमेल आईडी जो आपने Admission लेने के टाइम पे आई मीन दिया है IGNOU में, उसी मेल आईडी से आपको यहाँ पे मेल करना होगा। Cancel A D M S at the rate IGNOU dot A C dot in पे मेल का सब्जेक्ट में लिखोगे for Admission Cancellation, respected sir I have taken Admission in IGNOU for July 2024 session, या जिस भी सेशन में आपने Admission लिया वो सेशन लिखोगे, जो भी प्रोग्राम में Admission लिया आपने वो प्रोग्राम लिखोगे। यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल के तौर पर एम पी एस लिखा है, यानी कि मास्टर ऑफ पॉलिटिकल साइंस। तो जो भी प्रोग्राम में आपने Admission लिया वो प्रोग्राम लिखोगे विथ इनरोलमेंट नंबर। अगर आपका Admission कंफर्म हो गया उसके बाद से आप कैंसिलेशन करना चाहते हो तो आपको इनरोलमेंट नंबर मिल गया होगा, तो यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर मेंशन करोगे with enrolment number this. And अगर आपका अभी Admission कंफर्म नहीं हुआ है लेकिन फिर भी आप कैंसिलेशन करना चाहते हो तो आपको कंट्रोल नंबर यहाँ पे देना पड़ेगा। कंट्रोल नंबर आपको जब एप्लीकेशन प्रिंट आउट करते हो तो यहाँ पे मिल जाता है, तो वो कंट्रोल नंबर यहाँ पे आपको देना पड़ेगा। एंड उसके बाद से यहाँ पे लिखना होगा due to some reason I want to cancel my Admission, therefore I request you to kindly cancel my Admission and refund my money as soon as possible. उसके बाद से नीचे में अपना name, mobile number, enrolment number या कंट्रोल नंबर या प्रोग्राम कोड ये लिखोगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे मेल करना होगा, तब जाके आपका Admission कैंसिल होगा। तो सिंपल सा तरीका है। अब पहले थोड़ा सा मुश्किल होता था, लेकिन अब एक डेडिकेटेड ईमेल आईडी बना दिया गया, इस ईमेल आईडी पे मेल करोगे आपका Admission कैंसिल हो जाएगा, आपके पास कंफर्मेशन मेल भी आ जाएगा। और ये मेल आपको कब तक करना है, दो महीना तक का आपके पास टाइम रहता है। जब भी आपने Admission लिया उसके दो मंथ के अंदर में आप अपना Admission कैंसिल कर सकते हो। हालांकि यहाँ पे बोला गया है कि आई मीन Admission का लास्ट डेट जब ख़त्म हो जाता है उसके 60 डेज, लेकिन मैंने देखा उसके बाद से वो एंटरटेन करते नहीं है। आपने जिस दिन Admission लिया उसके 60 डेज के अंदर में आप अपना Admission कैंसिल करवा सकते हो, ठीक है। तो इस चीज़ का आप लोग याद रखिएगा। ना अब आता है कि फीस रिफंड, आपने फीस तो पेमेंट कर दिया, फीस रिफंड कितना होता है। नाउ IGNOU ने फी रिफंड पॉलिसी में चेंजेस किया है एंड uh, जो न्यू नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है वो ये आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसको 6 मई को रिलीज किया गया था IGNOU की तरफ से एंड बोल दिया गया था कि ये जो फी रिफंड पॉलिसी है वो जुलाई 2024 Admission साइकिल से लागू होगा और यही अभी चलते रहेगा। इससे पहले का जो भी पॉलिसी था उसको खारिज करके अब ये uh, जो न्यू पॉलिसी है वो लागू होगा फी रिफंड पॉलिसी में, ठीक है। तो मैंने आप लोग को बता दिया कि कैंसिल कैसे होगा। तो आपने कैंसिल करवा लिया, आपका Admission कैंसिल हो गया, तो जो फी रिफंड है वो कितना मिलेगा और कैसे मिलेगा वो जान लो। सबसे पहले तो रजिस्ट्रेशन फी आप जो देते हो वो नॉन रिफंडेबल है, उसमें वो रिफंड नहीं होगा, ठीक है। एंड रजिस्ट्रेशन फी रहता है तीन सौ रुपया। जो प्रोग्राम फी रहता है वो आपका एक फीस रहता है हर एक कोर्स का अलग अलग, उसके साथ साथ में आपको डेवलपमेंट फी और रजिस्ट्रेशन फी देना होता है, तो रजिस्ट्रेशन फी नहीं मिलेगा आपको। एंड बाकी जो प्रोग्राम फी है एंड जो डेवलपमेंट फी है वो पूरा मिला के उसके बाद से डिडक्ट होगा पैसा, ठीक है। तो कितना डिडक्ट होगा ये आपको बता दिया गया है कि पंद्रह परसेंट या दो हज़ार, जितना भी आपका कोर्स फी होगा एंड डेवलपमेंट फी होगा वो मिला के आइदर पंद्रह परसेंट और दो हज़ार, ठीक है। तो दो हज़ार से ज़्यादा नहीं होगा। मान लो अगर आपका आ, कोई कोर्स का फी है एक लाख रुपया, ठीक है, तो उसका पंद्रह परसेंट पंद्रह हज़ार हो गया तो उतना नहीं कटेगा, तो पंद्रह परसेंट और दो हज़ार, ठीक है, दो हज़ार मैक्सिमम आपका कटेगा। ओके ना उसके बाद से आ, बोला गया है ये कि अगर मान लो आ, मान लो आपने एडमिशन लेने के टाइम पे सॉफ्ट कॉपी ऑप्ट किया है, जो कि अभी नॉर्मली मैक्सिमम स्टूडेंट तो हार्ड कॉपी ही ऑप्ट करते हैं, लेकिन अगर मान लो आपने सॉफ्ट कॉपी ऑप्ट किया है तो सिर्फ रजिस्ट्रेशन फ़ी डिडक्ट करके बाकी अदर पैसा को रिफंड कर दिया जाएगा। उसमें जो मैंने आपको बताया कि पंद्रह परसेंट जो प्रोग्राम फ़ी है and prior to two thousand rupees वो डिडक्ट होके उसके बाद से बाकी का पैसा रिफंड हो जाएगा। एंड अगर मान लो कोई भी student S C S T category से बिलोंग करता है, उनका फ़ी एग्जेम्पशन है, तो उनको रजिस्ट्रेशन फ़ी रिफंड नहीं होगा, सिर्फ डेवलपमेंट फ़ी रिफंड होगा। अगर मान लो कोई भी स्टूडेंट का fees refund I mean exempt होता है S C S T category के स्टूडेंट का, तो उनको प्रोग्राम फ़ी नहीं लगता है, लेकिन डेवलपमेंट फ़ी और रजिस्ट्रेशन फ़ी देना पड़ता है। तो उनको बोला गया कि सिर्फ डेवलपमेंट फ़ी तब रिफंड होगा अगर उन्होंने एडमिशन कैंसिल करवाया तो। और बोला गया है कि कोई भी फीस रिफंड नहीं होगा एडमिशन क्लोज के सिक्सटी डेज के बाद, ठीक है। तो एडमिशन अगर क्लोज हो गया उसके सिक्सटी डेज के बाद अगर आपने कैंसिल कराया तो कोई भी फीस रिफंड नहीं होगा। और ये भी चीज़ आप लोग जान लो कि जिस मोड से आपने पेमेंट किया है उसी में फिर रिफंड होता है। आपने क्रेडिट कार्ड से पेमेंट किया है, जिस कार्ड से पेमेंट किया उसी में रिफंड होगा, डेबिट कार्ड से पेमेंट किया है तो उसी में रिफंड होगा, यूपीआई से पेमेंट किया है तो उसी में रिफंड होगा। या अगर आपने किसी third party I mean cyber cafe से जाके अगर Admission लिया है, उन्होंने अपने कार्ड से पेमेंट किया है तो उनके अकाउंट में जाएगा। तो ये चीज़ याद रखना, जिससे आपने पेमेंट किया है और अगर आप एडमिशन कैंसिल करा रहे हो तो जब पैसा रिफंड होगा डिडक्ट होके तो वो उसी अकाउंट में जाएगा। तो आप उसी अकाउंट को चेक करना जिस अकाउंट से आपने एडमिशन लेने के टाइम पे फीस पेमेंट किया था। तो आपको समझ में आ गया कि IGNOU में एडमिशन अगर आपको कैंसिल करवाना है तब आपको इसी मेल पे मेल करना पड़ेगा, cancel A D M S at the rate IGNOU dot A C dot in. इसको आप कंपलसरी कर दिया गया है एंड इसको लेकर एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी रिलीज कर दिया गया जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसमें बोल दिया गया कि अब इसी ईमेल आईडी से ही आपका एडमिशन कैंसिल होगा। एंड जो फीस रिफंड का बात है कि एडमिशन कैंसिल हो गया उसके बाद से आपका फीस कैसे रिफंड होगा, तो वो इस नोटिफिकेशन में जो रूल बताए गए हैं उसी हिसाब से आपका फीस रिफंड होगा जो मैंने आपको बताया। लेकिन आपके पास दो मंथ का टाइम है, उसके बाद से कोई भी फीस रिफंड नहीं होगा अगर आप एडमिशन कैंसिल करवाते हैं तो। और जो फीस रिफंड होगा वो मैक्सिमम दो हज़ार रुपये का होगा या फिर पंद्रह परसेंट, ठीक है। तो समझ में आ गया सारा चीज़ आपको मैंने स्टेप बाय स्टेप बता दिया किस तरीके से आपको अपना Admission Cancel कराना है। तो अगर आपको कोई इशू है तो आप लोग चाहे तो Admission Cancel करवा सकते हैं ये सारे प्रोसीजर को फॉलो करके। एंड कोई इशू हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सो यही सब था इस वीडियो में। IGNOU में आ, किसी भी प्रोग्राम में अगर आपको Admission Cancel कराना है तो आप Admission कैसे कैंसिल करवा सकते हैं एंड आपको किस तरीके से फीस रिफंड होगा, उन सब के बारे में मैं आप लोग को इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो मेक श्योर आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.